नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों, आज का वीडियो हमारा Electrical Drawing पर है और ये Electrical Drawing का Part 11 है दोस्तों, आज के इस वीडियो के द्वारा हम MCC Panel का Drawing परना सिखेंगे दोस्तों, ये जो हमारा MCC Panel का Drawing है, वो टोटल 15 पेज का है, ठीक है? उसके बारे में यहाँ पर थोड़ा सा जन्नकारी दिया गया है, क्या क्या information दिया गया है, देख लीजिए दोस्तों, ये जो हमारा MCC Panel है, उसके अंदर तीन फेज और चार वायर का सिस्टम बनाए गया है यानि कि, थ्री फेज सप्लाई और एक न्यूटल सप्लाई भी होगा, ठीक है? दोस्तों, ये जो हमारा MCC Panel है, उसके अंदर सभी electrical equipment पचास हर्श के हैं, ठीक है? अब ये जो हमारा Panel है, वो हमारा MCC Panel है, MCC का मतलब Motor Control Center होता है अब जो हमारा MCC Panel है, उसका जो incoming है, वो 500 MPR का है, उसके बाद हमारा MCC Panel है, वो 415 बोल्ट पे काम करता है और उसके अंदर जो controlling किया गया है, वो 240 बोल्ट पे control किया गया है चलिए, आगे बढ़ते हैं, देखे दोस्तों, इसके बाद में, यहाँ पे जो हमारा second page है यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हो, seat number 2, यानि की page number 2 है, ठीके, page number 2 में यहाँ पे आपको कुछ information दिया गया है, इस drawing के बारे में तो इसको हम यहाँ पे skip कर देते हैं, अब आते हैं, हम page number 3 पे, page number 3 में यहाँ पे आपको symbol दिखा गया है दोस्तों यहाँ पे जितने भी symbol आपको दिखाया गया है, वो सबी इस mcc panel के drawing में इस्तमाल किया गया है, ठीके, इस drawing में जो symbol है, उसी के बारे में यहाँ पे आपको बताए गया है दोस्तों यही आप किसी प्रकार का electrical drawing पढ़ना चाहते हैं, तो उस electrical drawing से related जितने भी symbol हैं, उसके बारे में आपको knowledge होना बहुत ही जरूरी है बिना symbol के knowledge के आप electrical drawing नहीं पढ़ सकते हैं, तो इसलिए आप electrical symbol को अच्छे तरीके से पढ़ लिजेगा दोस्तों, electrical symbol से related मैंने कुछ वीडियो भी बनाया हूँ, उन वीडियो को आप देख सकते हैं, उन वीडियो का link में आपको description में देख सकते हैं, आप वहाँ पे click करके देख सकते हैं ठीके दोस्तों, यहाँ पे जो symbol बनाया गया है, उसके बारे में यहाँ पे आपको explain नहीं करूँगा, ठीके, तो इसको भी हम यहाँ पे skip कर देते हैं, अब आते हम page number 4 पे, page number 4 जो है हमारा उसमें single line diagram बताए गया है, अब यह जो हमारा single line diagram है, इसके माधियम से यह बताए आपका जो MCC panel है, उसके अंदर किस प्रकार से electrical equipment चूरे हुए है, ठीके, यहाँ पे आपको cable power wiring के बारे में बताए गया है, control wiring को single line diagram के दोरा हम दरसार नहीं सकते हैं, ठीके, तो चलिए देखते हैं किस प्रकार से connect है, तो देखिए दोस्तों, जो हमारा MCC panel है, उसके अंद यहाँ पे आप देख सकते हो, CU लिखा है, CU का मतलब copper होता है, ठीके दोस्तों, अब यह जो cable है, वो जाके MCCB में connect होता है, यह जो MCCB है, वो हमारा incoming है, अब यह जो हमारा MCCB है, वो 500 ampere का है, और वो 3 pole का है, ठीके दोस्तों, अब यहाँ पे आप एक चीज़ देख सकते ह यहाँ पे तीन लाइन बनाए गया है, इन तीनों लाइन का यह मतलब होता है, यहाँ पे जो single line डो किया है, वो actual में तीन लाइन है, बस आपको यहाँ पे दिखाने के लिए single line diagram दिखाए गया है, ठीके, तो यहाँ पे single line diagram है, वो 3 है, यहाँ पे L1 हो जाएगा, फिर उसी जो हमारा MCCB है उसके आर्टविन टर्मिनल से एक बस बार कनेक्ट है ठीक है यह हमारा बस बार हो जाएगा ठीक दोस्तों अब बस बार के माध्यम से अलग-अलग feeder में इसको डिस्टिबिट किया गया है कुल मिला के यहां पे हमारे पास छे feeder है ठीक है यह जो हमारा feeder no.1 है यह हमारा पांच किलो वाट का है जो कि dual starter के लिए बनाए गया ठीक है इसी पकासे जो feeder no.2 है वह हमारा 7 किलो वाट dual starter के लिए इसके बाद हमारा जो feeder no.3 है वह हमारा 11 किलो वाट star delta starter के लिए इसी पकासे feeder no.4 15 किलो वाट star delta starter के लिए है इसी वेकार से अलग-अलग पावर सप्लाई को डिस्टुट कर दिया जा रहा है तो आते हैं सबसे पहले फीडर नमबर वन के यहाँ पर आप दस तो देख सकते हो तीन लाइन रोके गया यानि कि यह जो हमारा पावर सरकीर यह वी तीन लाइन में अब यह जो हमारा बस बार है उसका जो एक सप्लाई है वो एक F до 2H2 है तो यार्प यह जो हमारा GD東西 है इसका रेटिंग 20 A दस दोस्तों यहां पर देख सकते हो 20 A लिखा हुआ इसका अब यह है कि यह जो हमारा mcb है वो 20 ampere का है ठीक है अब यह जो हमारा mcb है इसके आर्गोइन टर्मिनल से जो पावा सरकीट गई है वो सीधे ही एक contactor में चली गई है यह जो हमारा contactor है वो ac3 type का है और इसका rating 9 ampere है ठीक है उसके बार भी यहां पर दोस्तों देख सकते हो एक symbol लिखाए गया है यह आर्टगोइंग symbol होता है यानि कि यहां से power supply फिल्ड में चली गई है और फिल्ड में जाके सिधे ही motor में connect हो जाती है ठीक है दोस्तों अब यह जो हमारा cable है वो 4 square mm का है और यहां पर CU लिखा हुआ है यानि कि copper cable है ठीक है दोस्तों तो यहां पर हमें मालूम चल गया कि यह जो हमारा 5 kilowatt का motor था उसके लिए 4 square mm का cable इसके गया है जो कि copper का है इसी प्रकार से यह जो हमारा feeder number 2 है यह 7 kilowatt motor के लिए इस्तमाल किया है ठीक है अब यह जो हमारा motor है इसके लिए एक MCV लगा गया है जो की 32 amp का इसका rating है और यह तीन पोल वाली है ठीक है उसके बाद यहां पर जो power supply गई है वो एक contactor में चले गई है अब यह जो contactor है वो भी AC3 है और इसका rating 18 amp है आप यहां पर देख सकते हो ठीक है दोस्तों अब इसके बाद जो power supply गई है वो overload relay में चले गई है और overload relay का range 9-15 amp है ठीक है अब overload relay के अर्गोइन terminal से एक cable जोड़ा गया है जो की सीदही motor में चली जाती है अब यह जो हमारा power cable है वो 6 square mm का है यहां पर लिखा हुआ है आप पढ़ सकते हो ठीक है अब यह जो केवल है वो copper cable है ठीक दोस्तों तो यह जो हमारा motor है साथ kilowatt वाली इसके लिए 6 square mm का cable है जो की copper cable है अब यह जो circuit diagram डो किया गया है इसके नीचे में यहां पर लिखा हुआ है 11 kilowatt star delta यानि कि यह जो हमारा motor है इसको operate करने के लिए star delta starter का उप्योग किया गया है अब देखिए यहां पे जो ह हमारा mccb है वह तीन पोल वाली है ठीक है यानि कि तीन टर्मिलें इंकमिंग लिए और तीन आटगोइंग के लिए ठीक है अब जो हमारा mccb है उसके आटगोइं टर्मिल से एक कॉन्टेक्टर को connect किया गया है यह जो हमारा कॉन्टेक्टर है वह AC3 टाइप का है और इसका रेटिंग 18 MPR है ठीक है अब यह जो हमारा मैं कॉन्टेक्टर है उसके आटगोइंग टर्मिल पे एक ओवरलोड रिले को लगाए गया है जिसका रेज 9 से 15 MPR है उसके बार में पाव सप्लाई हमारा मोर्टर में चलिया थी इस मोर्टर को पाव सप्लाई देने लिए यहाँ पे 6 mm का कोपर केबल इसके बीच में यहाँ पे एक चोटा सा सीमबोल भी तेख सकते हो यह गोला ठीक है यह जो गोला बनाया गया है यह हमारा सीटी का सीमबोल है यह जो हमारा सीटी है इसके साथ में एक अमिटर को कनेक्ट किया गया है अब यह जो हमारा सीटी है इसका को पढ़ लिया तें के अप सब्सक्राइब आते हैं यहां पर तो देखें दोस्तों आपको मालुम ही्योगा कि जो हमारा स्टार डल्टा स्टार्डर हो ती इसके अंदर तिंक कॉन्टेक्टर का इस्तेमाल के जाता है एक तो हमारा मैन कॉन्टेक्टर होता है दूसरा star contactor और तीसरा delta contactor ठीक है तो यहां पे भी आपको tin contactor दिखाए गया है यह हमारा man contactor हो गया अब यह जो दूसरा contactor है यह हमारा delta contactor हो जाएगा अब हमें वालूम कैसे चला कि delta contactor हो गया है यह आप यहां पे देख से दोस्तों यहां से power supply को distribute किया गया और इसको लिआ गए मोटर के दुसरे हिस्से में connect किया गया यानि कि जो मोटर का दूसरा तीन terminal होती है उसके सार connection किया गया ठीक है यानि कि यहां पे delta connection बनाया गया है ठीक है उसके बार में यहां पे एक और कॉंटेक्टर का इस्तमाल किया गया है यह हमारा स्टार कॉंटेक्टर हो जाएगी ठीक है अब आते हैं दोस्तों हमारा जो फीडा नंबर फॉर है उस पर फीडा नंबर फॉर में भी एक स्टार डेल्टा स्टार्टर के लिए पावर वायरिंग बनाया गया है जो कि सिंग यानि कि हम इसका सेटिंग नो से पंदर एंपेर के बीच में कर सकते हैं उसके बार में यहां पर एक सीटी यूश किया गया है जिसका सीटी डिशिटी बाइफ 5 एंपेर है ठीक रोस्तों अब यह जो हमारा मोटर है इसके लिए एक कॉपर केबल का इस्तेमाल किया गया है और यह जो हमारा कॉपर केबल है वो 6 स्क्वेर एमेम्य का है जो कि कॉपर का है ठीक है अब यह जो हमारा फीडर नमबर फाइफ है इसमें केबल एक MCB का इस्तेमाल किया गया ठीक है जो की 63 एमपेर का है और इस MCB के आड़ इंटर्मल से पावर सप्लाई सीदे ही एक केबल के दौरा बाहर चली जाती है यानि कि इसको हम किसी भी काम के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे कि लाइटिंग के लिए या फिर और कोई उप्योग के लिए ठीक है अब यह जो हमारा फीडर नंबर 6 है उसमें भी एक MCB का उप्योग किया गया है जो कि 63A का है और इसका पाउर सप्लाई सीदे ही एक 35 स्क्वेर एमेम के लिए के दौरा बाहर चली गई है यानि कि इसके दौरा हम किसी लाइटिंग को या फिर कोई भी लेटिकल अक्यूमेंट जिसको हमें पाउर सप्लाई देना है उसके लि ह MADITY TAPP में दे दिया हूँ उस लिंक के दौरा केवल हमारे मैंबर्सी डांटोड कर सकते है दोस्तों यहागी तक आपने हमारे आते हैं पैज नमबर 5 पे यहां पर दोस्तों देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है Os यहां पर डिक देखें की फैस कि आज बारे में बताएं यहां पे जो इंकमर केबल था जो यान कि 240 का जो केबल था उसके दोर जो पावर सप्लाई आती थी वो हमारे MCCV में चली जाती थी ठीक है यह हमारा MCCV है इसका रेटिम 500 A है और यह 3 पॉल वाली है अब जो न्यूटल सप्लाई है उसमें एक न्यूटल लिंक लगाए गया आप यहाँ पर देख सकते हैं यह जो सिंबॉल आप देख रहे हैं यह हमारा न्यूटल लिंक है ठीक है दोस्तों दोस्तों यह जो हमारा MCCV है इसके आटगोएं टर्मिल से जो बसबार इसके दोर्ण पावर सप्लाई सीधे ही चली जाती है नेक्स पेज पर यहाँ पर लिखा हुआ है जी जिडियो शिक्स बाइज बाइज लिखा गया है यहाँ पर जैसे आप देख सकते हो यह हमारा पेज नंबर 5 है तो इसका जो location है यह जो हमारा page है इसमें जितने भी equipment इसके गए उनका location 5 है तो यानि कि page नंबर 5 और यहां पे अलग-अलग location लिखा गया ठीक है यहां पे आप देख सकते हो जीरो टू लिखा ठीक है तो इस location को हम search करते हैं कि कहा पर है तो यह लिखा हुआ जीरो 6 भाई 02 ठीक है तो आते हम कहां पर यहां पर यहां पर यह हमारा page number 6 है इस page number 6 में आप देख सकते हो यह हमारा टू अगया ठीक है तो यहां पर आप देख सकते हो जो यह जो face supply आई थी R face Y face और B face और neutral यह हमारा page number 5 यह 39 से यहां पर भी आपको location लिखा हुआ मिल जा हे ठीको अब यह जो हमारा बसाइर या फिर केबल जो हैं हुसके साथ में फ्यूज कनेक्ट किया गया ठीक है commandments की युज हें हैं यह उसाफ है हे कि नहीं थी कि आफ़ देख सकते ूजो हमार R Face ने उसके लिए एक Red Indication Lamp कनेक किया गया है Y Face के लिए एक Yellow Indication Lamp और B Face के लिए एक Blue Indication Lamp को कनेक किया गया आब ये जो हमारा तीनों Indication Lamp है इनको Neutral Supply, Neutral, बस बार या फिर Neutral केबल से दी गई है ठीके दोस्तों अब देखिए दोस्तों यह जो आप सिंबोल देख रहे हो यह ट्रांसफर्मर का सिंबोल है यह जो ट्रांसफर्मर है वो 415 वोल्ट को 240 वोल्ट में कनवर्ट करता है ठीक है अब देखिए यह जो हमारा ट्रांसफर्मर है इसको पावर सप्लाई देने के लिए एक MCB का उपयो इस MCV में दौ ऐस तर्फेस सपलाई दे दि गई है और इसके अटवांग टर्मिनल से भी दो सपलाई मिलेकी लेकिन जो हमारा 300 थ़ा उसके अटवांग टर्मिनल से हमें किवस्ट सपलाई मिलेका क्योंकि यह जो हमारा founders ए वह two sequiga को सिंगल फेस में convert कर देगा यानि कि 240 वोल्ट में convert कर देगा अब यह जो हमारा outgoing power supply है वो एक MCV में चली आती है यह जो हमारा MCV है यह 4 ampere का MCV है ठीक है और इस MCV को नाम Q5.3 लख दिया गया है ठीक है दोस्तों अब यह जो power supply है यह page number 6 और 14 नमबर location पर चली आ दिये चली देखते हैं कि कहां पर है तो देखे यहाँ पे हमारा page number 6 है और 14 नमबर location कहां है यहाँ पर ठीक है तो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हो कि एक phase यहाँ पर आया है और newtas supply यहाँ पर आया है ठीक है तो जो control power supply यह था रही है वह यह पर सोख है यहानि कि इस पेज़ जHow हम यह पर पूस्खीश कर देते हैं आगे जितने सरक尡ेकरम हैम शबो हें रिणजित पेसे यहां तो लाइक्ट चला कर दीजीगा और आपके प्रेंड के सथ्ब्वी भी कोशल क्そして और यदि दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद